फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। आ, तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ इस वीडियो में। और आपका ये जो जिला परिषद की वैकेंसी आपका एग्ज़ाम होना है तो उसके लिए हमने सीरीज स्टार्ट कर रखी है। ओके, तो ये जिला परिषद के लिए, आरोग्य विभाग के लिए और जो महाराष्ट्र में एनएचएम का जो वैकेंसी है उन सब के लिए इंपॉर्टेंट है। और साथ साथ में आपके आईटीबीपी, एसएसबी, ओके, जो है आरआरबी, ईएसआईसी सभी के लिए जो है और स्टेट फार्मा सिस्टम जितने भी है सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ओके, तो इसमें जो है हमने दो पार्ट्स अपलोड कर दिए। ओके, ये इसका Part 3 है, अगर आप लोगों ने वो दो पार्ट नहीं देखे हैं तो वो भी देख लेना। ओके, और जो है स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। देखिए क्वेश्चन है, in the prescription R X is an abbreviation of the Latin word recip meaning. देखिए आर एफ आर एक्स जो है इसका मतलब है रेसिप है ना, रेसिप जो है, और इसका मतलब पूछा आप लोगों ने, इसका मतलब क्या होता है आर एक्स का। देखिए to take, to provide, to receive, to observe. तो आर एक्स जो होता है इसका मतलब होता है टू टेक। देखिए जो हम प्रिस्क्रिप्शन के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स पढ़ते हैं तो उसमें जो है एक इसका आंसर तो हमने कर लिया टू टेक, है ना। देखिए उसमें एक तो आपका सुपरस्क्रिप्शन आता है। देखिए प्रिस्क्रिप्शन के पार्ट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सुपरस्क्रिप्शन, सुपरस्क्रिप्शन में आपका आर एक्स मतलब टू टेक, you take या फिर टेक दो, है ना। फिर आपका इंस्क्रिप्शन आता है। इंस्क्रिप्शन में क्या आता है हमारा इंग्रेडिएंट्स आते हैं, इन से इंस्क्रिप्शन और इन से इंग्रेडिएंट्स, सिंपल है, है ना। फिर हमारा आता है सिग्नेचुरा, सॉरी सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन में क्या आता है, सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन होता है डायरेक्शन टू द pharmacist. ये फिर एक होता है सिग्नेचुरा। सिग्नेचुरा में क्या आता है, डायरेक्शन फॉर द पेशेंट, ध्यान रखना है। ओके, तो ये चारों टर्म है, आप ध्यान रखने, बहुत बार पूछ लेंगे। डायरेक्शन टू फार्मासिस्ट है, ये प्रिस्क्रिप्शन के कौन से पार्ट में आएगा, है ना। डायरेक्शन टू पेशेंट है वो किस में आएगा, आरएक्स किसमें आएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the incubation period of chicken pox. Chicken pox जो होता है, देखिए इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म आपका वेरिसिला जूस्टर वायरस होता है ना, वेरिसिला जूस्टर वायरस होता है, मतलब कि ये क्या है, वायरल डिजीज है। देखिए आपको पता होना चाहिए कौन सी डिजीज वायरल है, कौन सी बैक्टीरियल है, है ना, क्योंकि कई बार एग्जाम में ये भी आते हैं कि मतलब जैसे चिकन पॉक्स क्या है, वायरल डिजीज है, इस टाइप से। तो हमसे पूछा इसका इंक्यूबेशन पीरियड, इंक्यूबेशन पीरियड पे भी क्वेश्चन बन रहे हैं तो आपको पता होने चाहिए। तो अभी हमें चिकन पॉक्स का पता करना है क्या होता है, 14 to 21 days, 1 to 2 days, 12 to 24 hours या 50 टू 60 डेज। देखिए चिकन पॉक्स का होता है ऑप्शन ए 14 टू 21 डेज होता है। ओके, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, from which of the following year British pharmacopoeia BP was made official in India, 1885, 1915, 1893, 1869। तो ये ऑप्शन जो है 1 हो जाएगा, 1885, 1885। ओके, नेक्स्ट है which of the following statement is true regarding aminoglycoside antibiotic. देखिए अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स जो आपके स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामाइसिन ये सब पढ़ते हैं ना आप लोग, तो उसके बारे में देखिए आपको ना चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं। ओके, तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी, क्या लिखा हुआ है, which of the following statement is true, तो उनमें से कौन सा सही है कौन सा ट्रू है ये बताना है, कौन सा करेक्ट है। देखिए अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स are bacteriostatic in nature. देखिए तो जो कौन सी बैक्टीरियोस्टैटिक है कौन सी बैक्टीरिसाइडल है ये भी आपने आपको पता होना चाहिए। देखिए बैक्टीरियोस्टैटिक जो होती है ना उसमें देखिए एक तो आपकी कौन सी आती है, मैक्रोलाइड्स आती हैं। ओके, मैक्रोलाइड्स और बैक्टीरियोस्टैटिक। फिर आपकी आती है टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन है क्लोरमफेनिकोल। ओके, क्लोरमफेनिकोल टेट्रासाइक्लिन ये भी बैक्टीरियोस्टैटिक होती है। एमिनोग्लाइकोसाइड्स क्या होती है, बैक्टीरिसाइडल होती है, ध्यान रखना। एमिनोग्लाइकोसाइड क्या बैक्टीरिसाइडल है। पेनिसिलिन जो होती है वो भी बैक्टीरिसाइडल होता है, क्लोरमफेनिकोल जो है वो भी बैक्टीरिसाइडल होती है, ध्यान रखना है आप लोगों ने। तो आपका जो है फर्स्ट ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया, आपने तो ट्रू बताना है ना। तो aminoglycoside are not bacteriostatic, these are bactericidal, है ना, तो ये तो हमारा गलत हो गया। फिर देखिए aminoglycoside antibiotic are more active in alkaline medium. अब इसको अभी नेक्स्ट देखिए, anaerobic bacteria are more sensitive to aminoglycoside. देखिए एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक होता है एनारोब्स के अगेंस्ट तो एक्शन दिखाती ही नहीं है, तो ये भी काट दीजिए, गलत है। फिर aminoglycoside antibiotic interfere with cell division of bacteria के सेल डिवीजन से इंटरफेयर नहीं करती, क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट कराती है। एमिनोग्लाइकोसाइड हो गई आपकी, मैक्रोलाइड्स हो गई, है ना, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरामफेनिकोल, सारे के सारे क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है। ओके, और जो है आपका फिर ये एमिनोग्लाइकोसाइड का ये भी गलत हो गया। तो हमने क्या बताना था, हमने बताना था ट्रू, तो कौन सा ट्रू है, ऑप्शन जो है आपका टू राइट हो गया। Option two aminoglycoside antibiotic are ये क्या होती है, मोर एक्टिव होती है एल्कलाइन मीडियम में, तो ये हमें क्या रखना है, ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन पे चलते हैं। अभी देखिए कॉमन जो प्रॉपर्टीज दी हुई है, एक बार ये और देख लीजिए कौन कौन सी प्रॉपर्टीज है अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक, क्योंकि क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया जरूरी नहीं है क्वेश्चन ये ही आएगा, है ना। अगर लेकिन अगर हमें सारी प्रॉपर्टीज पता है तो कुछ भी पूछे हम हम हर सिचुएशन के लिए प्रिपेयर रहेंगे। देखिए all are excreted unchanged in urine by glomerular filtration, तो ये इनका जो एक्सक्रीशन होता है बाय ग्लोमेरुलर फिल्टरेशन होता है इनका। Okay, all are bactericidal and more active at alkaline pH, bactericidal होती है, अल्कलाइन पीएच पे एक्टिव होती है। They act by interfering with bacterial protein synthesis. All are active primarily against aerobic gram negative bacilli but do not inhibit anaerobes. Okay, anaerobes को इनहिबिट नहीं करेगी, ध्यान रखना है। All exhibit ototoxicity and nephrotoxicity, aminoglycoside antibiotic ototoxic होती है, नेफ्रोटॉक्सिक होती है। They ionize in solutions, okay, solutions में आयनाइज हो जाएंगे, are not absorb orally, absorb नहीं होगी, ध्यान रखना है। ऑप्शंस देके पूछ लेंगे कौन सी ड्रग है जो ओरली एब्जॉर्ब होती है, तो aminoglycosides are not absorbed orally, distribute only extracellular, do not penetrate brain और सीएसएफ। ठीक है, तो सारी प्रॉपर्टीज अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक की है, तो आपने थोड़ी सी ध्यान रखनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, देखिए क्या है, neutrophils squeeze through the capillary wall in the area of infection through a process called. कौन सी प्रोसेस है? देखिए डेक्यूसेशन है, डिस्प्लाजिया है, डिग्लूटेशन है, डिस डायपिडेसिस है। तो ये आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, डायपिडेसिस। क्या है? Nucleophil squeeze through the capillary wall in the area of infection, तो इस प्रोसेस को बोलेंगे diapedesis. Okay, next in which of the following heat process a solid get converted to vapour. देखिए सॉलिड जो है डायरेक्टली कन्वर्ट हो रहा है वेपर्स की में without the intermediate formation of liquid. नहीं तो सॉलिड से लिक्विड बनेगा तो वेपर बनेगा, लेकिन इसमें क्या सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से वेपर ना बन के सीधा सॉलिड से जो है वेपर बन गया है ना। तो अभी आपने बताना है कि इसको क्या कहेंगे, इस प्रोसेस को सब्लिमेशन कहेंगे, डिस्टिलेशन कहेंगे, डेसिकेशन, एक्सिकेशन। तो इसके क्या कहते हैं? सब्लिमेशन कहते हैं ना। ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है clotting factor, factor nine is otherwise known as. तो क्लोटिंग फैक्टर्स जो आपके होते हैं ना, उस तो फैक्टर नंबर नाइन का आप लोगों से नाम पूछे। देखिए क्लोटिंग फैक्टर के जो भी हैं आपके कॉमन नेम्स आपको पता होने चाहिए, फैक्टर वन टू थ्री फोर, तो सारे जितने भी हैं, है ना, तो इनके कॉमन नेम्स पता होने चाहिए। तो अभी आपसे फैक्टर नाइन का पूछ लिया, Christmas factor, Hageman factor, labile factor, Stuart Power factor. तो जो फैक्टर नंबर नाइन है क्रिसमस फैक्टर होता है, फैक्टर नंबर नाइन, ध्यान रखना, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, देखिए फैक्टर नंबर नाइन जो है क्रिसमस फैक्टर होता है, क्या होता है? One of the serine protease of coagulation system, it belongs to peptidase family. और डेफिशिएंसी जो अगर क्लोटिंग फैक्टर नाइन है, नाइन की डेफिशिएंसी से क्या होगा? हीमोफीलिया बी हो जाता है। देखिए हीमोफीलिया, एक तो आपका हीमोफीलिया ए होता है, एक हीमोफीलिया बी, एक हीमोफीलिया सी। हीमोफीलिया ए जो होता है ये होता है deficiency of clotting factor eight की डेफिशिएंसी से होता है। हीमोफीलिया बी जो है हमारा क्लोटिंग फैक्टर नाइन की डेफिशिएंसी से हो गया। और हीमोफीलिया सी जो है ना, ये क्लोटिंग फैक्टर इलेवन की डेफिशिएंसी से होता है, मतलब कि इलेवन जो ऐसे इलेवन की डेफिशिएंसी से ध्यान रखना है आप लोगों ने। हीमोफीलिया ए बी सी इसके बारे में भी एग्जाम में आ सकता है। तो एक बार क्लोटिंग फैक्टर्स के जो है कॉमन नेम्स भी आप लोग देख लीजिए, मैंने ये भी यहाँ पे लिखे हुए हैं। फैक्टर नंबर वन जो होता है उसको फिब्रिनोजन बोलते हैं, फैक्टर टू प्रोथ्रोम्बिन होता है, फैक्टर थ्री थ्रोम्बोप्लास्टिन या टिश्यू फैक्टर होता है, फैक्टर फोर कैल्शियम होता है। Okay, factor five labile factor या प्रो एसिटिलीन होता है। फिर फैक्टर होता है आपका कौन सा, सिक्स ना होके सेवन होता है सीधा, ओके सिक्स नहीं होता इसमें, सेवन होता है स्टेबल फैक्टर या प्रो कन्वर्टिन। फिर फैक्टर नंबर एट में एंटी हीमोफिलिक फैक्टर ए है ना, इसकी डेफिशिएंसी से हीमोफीलिया ए हो जाता है। फिर फैक्टर नंबर नाइन जो आपसे क्वेश्चन में पूछा होता है, एंटी हीमोफिलिक फैक्टर बी भी बोलते हैं इसको, क्रिसमस फैक्टर भी बोलते हैं, इसकी डेफिशिएंसी से हीमोफीलिया बी होता है फैक्टर नंबर नाइन की डेफिशिएंसी से। फैक्टर नंबर टेन है Stuart Power factor, factor number eleven anti haemophilic factor C, इसकी डेफिशिएंसी से हीमोफीलिया सी हो जाता है। फैक्टर नंबर ट्वेल्व में हेगमैन फैक्टर आता है, फैक्टर नंबर थर्टीन में फिब्रिन स्टेबलाइजिंग फैक्टर होता है। ओके, मतलब एक तरीके से होते तो थर्टीन नहीं है, बाकी जो सिक्स होते हैं ना इसमें सिक्स नहीं है, तो ये वैसे ट्वेल्व होते हैं।
ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिए, what does the Latin term dolor urgente signify in a prescription. Dolor urgente जो होता है इसका मतलब आपने बताना है क्या है। To be taken when the pain is severe, to be taken immediately, to be taken when the cough is severe, to be taken frequently. देखिए डोलोर अर्जेंटे होता है option one, to be taken when the pain is severe. Okay, next when, which vaccination, Which vaccine is a suspension of living cells of a strain of Mycobacterium tuberculosis and was developed by Calmette and Guerin 1906? Calmette and Guerin ने कौन सी जो है वैक्सीन बनाई थी? इनकी जो वैक्सीन थी बीसीजी, कालमेट एंड गुएरिन के नाम के आगे बी और लगा दीजिए, बीसीजी बन गया है ना। कालमेट का सी लिया, गुएरिन का जी लिया और जो ये B, BCG, bacillus Calmette Guerin, BCG vaccine की बात हो रही है, है ना। तो ये बीसीजी वैक्सीन क्या है? Suspension of living cells of a strain of mycobacterium tuberculosis. तो ये किसके लिए होती है? ट्यूबरक्लोसिस के अगेंस्ट होती है ना बीसीजी वैक्सीन, है ना, ठीक है। तो इसमें क्या है, suspension of living cells of strain of mycobacterium tuberculosis, और इसको डेवलप किया था दो साइंटिस्ट है, कालमेट एंड गुएरिन ने 1906 में। कौन सी वैक्सीन है मैंने आपको बता दिया आंसर, पर्टुसिस दिया आपको, बीसीजी, कोलेरा, प्लेग। तो आंसर हमारा हो गया option B, BCG. Live attenue-, live attenuated bacterial, live attenuated bacterial vaccine, और ध्यान रखना बैक्टीरियल वैक्सीन है ये बीसीजी, बहुत बार आता है। बीसीजी क्या है? लाइव एटेन्यूएटेड बैक्टीरियल वैक्सीन है। Okay, answer option B clear हो गया। नेक्स्ट है what is the dose for a 50 L B, L B मतलब कि pound child if the average adult dose 20 M G दी हुई है और आपको वेट चाइल्ड का दिया हुआ है 50 एल बी। अब आपको ना चाइल्ड का वेट मिला है तो आप कौन सा चाइल्ड डोज कैलकुलेशन में हमने पढ़े कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे। अगर एज होती तो हम लगा देते यंग्स फॉर्मूला, डिलिंग्स फॉर्मूला लगा देते हैं ना। अगर हमसे कहते हैं इन्फेंट्स के लिए अप टू 2 इयर्स के लिए कहते तो हम फ्राइड्स फॉर्मूला लगा देते हैं ना। अभी हमसे हमें वेट दे दिया तो हम कौन सा, हमारे पास तो एक ही ऑप्शन है, कौन सा, क्लार्क फॉर्मूला, और वेट भी हमें पाउंड में मिला है तो क्लार्क फॉर्मूला होता है weight, weight of the child. अब ये पाउंड में है वेट तो इसको डिवाइड करेंगे 150 से, अगर ये किलोग्राम में होता तो करते किससे, 70 से, है ना। तो weight of the child in pound divide by 150 into adult dose 20 दिया आपको, तो आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए। ट्वेंटी बाई थ्री को आप सिंप्लीफाई करेंगे, six point six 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 ऐसा आता रहेंगे ना। तो अभी ऑप्शंस देख लीजिए कौन सा सही करेंगे आप लोग, 6.2, 6.6, 6.9, 6.1, तो बिल्कुल ऑप्शन 2 राइट कर देंगे, 6.6 है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, AIDS is a dash immunodeficiency disease. AIDS जो है किस टाइप का जो है इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज है, है ना, प्राइमरी है, सेकेंडरी है, टर्शरी है, क्वार्टनरी है। तो देखिए सेकेंडरी इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज में एड्स आता है। ओके, देखिए एड्स से होता है resulting from infection by H I V, है ना, एच आई वी से होता है, is the best known secondary immunodeficiency होता है largely because of its prevalence and high mortality rate if not treated. Okay, तो ये सेकेंडरी जो है आपकी इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज में आ जाएगा एड्स। ओके, नेक्स्ट है central drug laboratory is situated in, तो सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी कहाँ पर है? कोलकाता, मुंबई, चेन्नई या न्यू दिल्ली? तो कहाँ पर है? ऑप्शन ए हो जाएगा, central drug laboratory is situated in Kolkata. Okay, देखिए सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी तो हमें हमने बता दिया कोलकाता में। एक सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट भी याद कर लीजिए कसौली में है। सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट पूछे तो लखनऊ में, और Indian veterinary research institute is situated है इज्जत नगर। ठीक है, ये कुछ है लेबोरेटरीज, इनका पूछ लेते हैं कौन सी कहाँ पर है तो हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट है which of the following is added as a vulcanizing agent in rubber. Rubber में जो वल्केनाइजिंग एजेंट की तरह कौन ऐड करते हैं? थायाजोल्स करेंगे, सल्फर करेंगे, जिंक ऑक्साइड है या कैल्शियम कार्बोनेट है। ओके, तो vulcanizing agent in rubber is sulphur, option आपका बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारा आंसर? सल्फर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्राइकोमोनास वेजाइनाइटिस इज आ, तो जो ट्राइकोमोनास वेजाइनाइटिस जो है ट्राइकोमोनियासिस जो कोज कराता है ना, तो उसकी बात हो रही है, तो क्या है ये? एक फंग, फंगस है, फंजाई है, एक बैक्टीरिया है, प्रोटोजो है या वायरस है? तो क्या है ये? ये प्रोटोजोआ होता है। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। देखिए ट्राइकोमोनास वेजाइन वेजाइनलिस क्या होता है कि एनारोबिक फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन पैरासाइट होता है और causative organism of a sexually transmitted disease called trichomoniasis. Okay, trichomoniasis का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म होता है ये आपका ट्राइकोमोनास वेजाइनलिस। ओके, तो ये क्या है? एक प्रोटोजोआ होता है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिए, इन फार्माकोडायनेमिक इंटरेक्शन। देखिए इंटरेक्शन होती है, फार्माकोडायनेमिक होती है, फार्माकोकाइनेटिक होती है ना। फार्माकोडायनेमिक तो जो रिसेप्टर के लेवल पे जैसे सिनर्जिज्म हो गया, एंटागोनिज्म, इस टाइप से। फार्माकोकाइनेटिक जो होती है आपकी जैसे एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, इन सबको अल्टर करें ना। तो हमें पूछा है फार्माकोडायनेमिक इंटरेक्शन नलोक्सोन, नलोक्सोन किस में पढ़ते हैं आप लोग? नलोक्सोन किसको एंटागोनाइज करेगा, है ना? मॉर्फिन को, क्विनिन को, आर्टिमिसिनिन को, रिजर्पिन को। अब देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.